गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं Manoj kumar स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Biology guru ji में। फ्रेंड्स, हम लोग यहां पे Practice Set लगा रहे हैं जीआरबी ऑब्जेक्टिव जूलॉजी के। आज का टॉपिक फाइलम आर्थ्रोपोडा से रिलेटेड है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स, जिसने अभी तक Biology Guru ji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दो और एक अपना लाइक और कमेंट ज़रूर शेयर करें। तो आज का हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज का पहला क्वेश्चन है, the phylum Arthropoda is characterised by. Phylum Arthropoda का मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है? ओके, तो देखिएगा, option A is absence of appendages, option B presence of flame cells, option C jointed appendages, option D unjointed appendages. देखिए आर्थ्रोपोडा इसके नाम से ही यहाँ से क्लियर हो रहा है, आर्थ्रो मीन्स जॉइंटेड होता है एंड पोडा मीन्स अपेंडेजेज या फिर पैर होते हैं, लेग्स जिसको हम बोल सकते हैं। तो इसका राइट आंसर जो है वो यहाँ से ऑप्शन सी हो जाएगा, means jointed appendages. First question का राइट आंसर जॉइंटेड अपेंडेजेज हो जाएगा। प्रेजेंस और flame cells, presence of flame cells जो होती हैं ये प्लेटी हेलमिन्थीस से रिलेट करती हैं। प्रेजेंस ऑफ फ्लेम सेल्स जो होती हैं वो प्लेटी हेलमिन्थीस से रिलेट करती हैं। ओके, ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं और biggest class in animal kingdom is, biggest class animal kingdom का सबसे बड़ा क्लास कौन सा है? ओके, एनिमल किंगडम का इन्होंने पूछा है, मीन्स जितने भी फाइलम हैं आपको अच्छे से पता होगा कि अगर हम बात करते हैं animal kingdom is further divided into 11 phylum, 11 phylum हो जाते हैं और उन सभी फाइलम में से सबसे बड़ा क्लास किस फाइलम से रिलेट करता है तो वो आपको बताना होगा। तो देखिएगा biggest class in animal kingdom is, तो बिगेस्ट क्लास जो होता है वो बिलोंग तो करता है आर्थ्रोपोडा से, क्योंकि आर्थ्रोपोडा का एक क्लास है जिसका नाम है इंसेक्टा। अब यहाँ पे हमें एग्जैक्ट आंसर देना है, तो जब यहाँ पे खुद ही इंसेक्टा दिया गया है तो कहीं ना कहीं हम इंसेक्टा को ही, को ही एक आंसर मान के यहाँ पे टिक करेंगे, तो इसका राइट आंसर इंसेक्टा हो जाएगा। फ्रेंड्स, हम आपको अगर डिटेल में इसको एक्सप्लेन करना चाहें तो देखिएगा कि एक्चुअल में ये इंसेक्टा कैसे बिलोंग करता है। तो यहाँ पे जो मेन पॉइंट आता है वो आता है, देखिएगा यहाँ पे धीरे से हम इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। ए, ए फॉर हो जाएगा आर्थ्रोपोडा, ए फॉर आर्थ्रोपोडा हो जाएगा और आर्थ्रोपोडा को 4 सब फाइलम में डिवाइड किया गया है। आर्थ्रोपोडा को 4 सब फाइलम में डिवाइड किया गया है। इसकी एक सिंपल सी ट्रिक है जिसको आप याद कर सकते हो, ओ टी, ओ टी सी एम, इसकी एक ट्रिक है जिसको आप चारों को एक साथ अगर आप लिख लेते हो तो उसको आप याद कर सकते हो। ओ टी सी एम बोलते हैं। ओ से हो जाएगा ऑनकोफोरा, टी से हो जाएगा ट्राइलोबाइटोमॉर्फा हो जाता है, एंड सी से हो जाता है कैलिसरेटा हो जाता है, और एम से हो जाता है मैंडिबुलेटा। ओके, एक बार मैं दोबारा बोल देता हूँ, ऑनिकोफोरा, ट्राइलोबाइटोमॉर्फा, कैलिसरेटा एंड मैंडिबुलेटा। तो देखिएगा अगर हम इसको थोड़ा सा और एनालाइज करते हैं तो यहाँ पे सी, ओके, सी की अगर हम बात करें मीन्स कैलिसरेटा की, तो कैलिसरेटा को फर्दर डिवाइड किया जाता है टू क्लास में। एक्चुअली आर्थ्रोपोडा फाइलम है और इसके ये सब फाइलम हैं, चार सब फाइलम हो गए हैं, है ना, Onychophora, Trilobitomorpha, Chelicerata and Mandibulata. फिर जो सब फाइलम कैलिसरेटा है इसको दो क्लास में बांटा गया है, जिसको हम M A, M A, M से हो जाता है मीरोस्टोमेटा एंड ए से हो जाता है एरेक्निडा। एरेक्निडा फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में आपको जितने भी एग्जाम्पल हैं वो पता होने ही चाहिए। तो अगर आप मेरे वीडियोज़ कंटिन्यू वॉच करते रहते हैं तो मैं आपको सभी इसके एग्जाम्पल्स याद करा दूंगा। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अब यहाँ पे जो ये मैंडिबुलेटा सब फाइलम है, है ना, ये सबसे बड़ा इसमें रिलेट करते हैं, सबसे ज़्यादा क्लास आते हैं। तो चलो मैंडिबुलेटा में कितने क्लास आते हैं उन सभी को भी हम एक ट्रिक के थ्रू देखते हैं और देखिएगा उनकी ट्रिक जो है वो हो जाएगी मैंडिबुलेटा यानी एम, एम में जो आते हैं उनको देखिएगा तो एम में यहाँ पे आ जाएगी एक ट्रिक है C I D, C I D, C I D चिलो सिम पोरो, सी I D चलो सिम पोरो। तो देखिएगा सी से हो जाएगा क्रस्टेशिया हो जाएगा, सी से, सी से अगर हम बात करते हैं तो क्रस्टेशिया हो जाएगा, उसके बाद में इंसेक्टा हो जाएगा, डी से बात करें तो डिप्लोपोडा हो जाएगा, चिलो से हो जाएगा काइलोपोडा, काइलोपोडा बोलते हैं यहाँ पे, काइलोपोडा बोलते हैं, है ना, और इसके बाद में सिम्फाइला बोलते हैं और पोरोपोडा बोलते हैं। ओके, तो ये इसके क्लास हो जाते हैं। तो यहीं से रिलेट करता है सबसे बड़ा क्लास कौन सा है, इंसेक्टा। आपको पता है आर्थ्रोपोडा भी लार्जेस्ट फाइलम है और ये क्यों लार्जेस्ट है, क्योंकि इंसेक्टा में सबसे ज़्यादा इंसेक्ट्स आते हैं, इसलिए ये लार्जेस्ट फाइलम हो जाता है। तो I hope friends आपको डिटेल में इस क्वेश्चन की जो पूरी हम कह सकते हैं एक एनालिसिस है वो समझ में आ गई होगी। आगे देखिएगा यहाँ पे जो कुछ ऑप्शन दिए गए हैं उनको भी हम समझ लेते हैं। तो ऑप्शन जो मोलस्का है ये सेकंड लार्जेस्ट फाइलम इसको हम बोलते हैं। पिसीज, पिसीज ये एक सुपर क्लास है वर्टिब्रेटा का, वर्टिब्रेटा में आपको पता है पिसीज आता है, पिसीज के बाद में टेट्रापोडा हम लोग पढ़ते हैं, है ना। तो ये कंडीशन हो गई यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इंसेक्ट हैव, इंसेक्ट में पाए जाते हैं, insect have two pairs of legs, three pairs of legs, four pair of legs and one pair of legs. अच्छे से हमको पता है कि इंसेक्ट जो होते हैं वो 3 पेयर ऑफ लेग्स इसमें होते हैं। So the right answer of this question is 3 pair of legs, means option B. Next question is what is common among scorpion, crab, honeybees and silver fish. Scorpion, crab, honeybees, इनमें कॉमन क्या है एक्चुअली ये यहाँ पे पूछा गया है। तो इसमें कॉमन की अगर हम बात करते हैं तो देखिएगा scorpion, crab, honeybees and silver fish ये सभी आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करते हैं। तो आर्थ्रोपोडा से बिलोंग करते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन में ही मैं आपको बता चुका हूं कि आर्थ्रोपोडा में जॉइंटेड अपेंडेजेज पाए जाते हैं और appendages in the sense of legs होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, means jointed legs. बाकी की ऑप्शन पे भी थोड़ी सी नज़र मारते हैं। पॉइजन ग्लैंड्स, सभी में पॉइजन ग्लैंड्स नहीं पाई जाती हैं। मेटामॉर्फोसिस, मेटामॉर्फोसिस जब इंसेक्ट, इंसेक्ट अपने, आ, बहुत सारे फॉर्म चेंजेस करता है, है ना, एग से एडल्ट तक पहुंचने में इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है जिसमें लार्वा आते हैं, प्यूपा आता है, है ना, तो इन सभी को बोलते हैं metamorphosis condition. Okay, next compound eye, तो कंपाउंड आई बहुत सारी ओमिटीडिया और इन चीज़ों से मिलकर के बनते हैं, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं और next question is which of the following belongs to class Insecta. इनमें से कौन सा क्लास इंसेक्टा से बिलोंग करता है? तो देखिएगा हम यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं और एक्चुअल में जूलस, जूलस किसका नाम हो जाता है? तो जूलस जो नाम होता है ये मिलीपीड का साइंटिफिक नेम है। जूलस मिलीपीड, मिलीपीड का साइंटिफिक नेम है। और मिलीपीड जो है ये मायरीपोडा क्लास, क्लास मायरीपोडा से बिलोंग करता है या फिर काइलोपोडा। देखो काइलोपोडा और मायरीपोडा दोनों बोलते हैं और इसमें दो एग्जाम्पल आते हैं, एक मिलीपीड आ जाता है और एक सेंटीपीड आ जाता है। मिलीपीड का साइंटिफिक नेम जूलस हो गया और सेंटीपीड जिसको हम अपनी लोकल लैंग्वेज में कांतर भी बोलते हैं, कांतर, ये एक इंसेक्ट होता है और ये, आ, हम कह सकते हैं कि जो बहुत ही पॉइजनस भी होती है। ओके, तो इसका साइंटिफिक नेम स्कोलोपेंड्रा हो जाता है, स्कोलोपेंड्रा बोलते हैं सेंटीपीड जिसको कांतर बोलते हैं हिंदी में। ओके, और इसको स्कोलोपेंड्रा बोलते हैं। तो ये मायरीपोडा और काइलोपोडा से बिलोंग करती है। सिल्वर फिश की अगर हम बात करें तो ये बिलोंग करती है इंसेक्टा से और ये लेपिस्मा बोलते हैं, इसका साइंटिफिक नेम लेपिस्मा होता है। प्रॉन, प्रॉन दो तरह के होते हैं, एक मरीन प्रॉन होता है और एक फ्रेश वाटर प्रॉन होता है। और मरीन प्रॉन और फ्रेश वाटर प्रॉन ये बिलोंग करता है क्रस्टेसिया क्लास से। क्रस्टेशिया भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है जो कि मैंडिबुलेटा से बिलोंग करता है। सी I D चिलोसिम्पारो, हमने पहली ट्रिक आपको बताई थी सी I D चिलोसिम्पारो, मतलब मैंडिबुलेटा के जितने भी क्लास हैं वो इससे आप याद कर सकते हो।
सी से हो जाएगा क्रस्टेशिया, आई से हो जाएगा इंसेक्टा, डी से हो जाएगा डिप्लोपोडा में सी I D. और चिलो, चिलो से चिलोपोडा हो जाएगा या फिर काइलोपोडा भी इसको बोलते हैं, और इसका दूसरा नाम हम बोल सकते हैं मायरीपोडा बोलते हैं इसको। ओके, एंड सिम से सिम्फाइला हो जाएगा एंड पोरो से पोरोपोडा हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के इन्होंने क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है, इन्होंने क्वेश्चन पूछा हुआ है following belongs to class Insecta पूछा गया है, इंसेक्टा। तो इंसेक्टा की अगर हम बात करें तो इसका राइट आंसर जो है वो लेपिस्मा हो जाएगा, मीन सिल्वर फिश जिसको हम लोग बोलते हैं। ओके, चलिए साइंटिफिक नेम आपको सभी के पता ही हो गए होंगे। प्रॉन हमने दो तरह का बताया था, एक मरीन प्रॉन और एक फ्रेश वाटर प्रॉन। तो मरीन प्रॉन का साइंटिफिक नेम होता है पीनियस बोलते हैं, और फ्रेश वाटर प्रॉन का साइंटिफिक नेम पेलियोमोन होता है। ओके, एंड लोबस्टर, लोबस्टर का साइंटिफिक नेम पेन्यूलिरिस होता है, पेन्यूलिरिस। ओके, और जूलस का तो बता ही गया, स्कोलो, जूलस का मिलीपीड होता है और स्कोलोपेंड्रा का सेंटीपीड होता है। So B is the right answer of this question. Now next one is that honey bees, ant and termite all are, ये क्या होते हैं, किससे बिलोंग करते हैं या क्या है? तो इसका ऑप्शन के थ्रू पहले हम देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा parasite, option B is social insect बोलते हैं, option C is poisonous insect बोलते हैं, and option D is beneficial insect बोलते हैं। तो हनी बीज, आंट एंड टर्माइट, देखो पैरासाइट सभी तो पैरासाइट नहीं होते हैं भाई, पैरासाइट तो हमें पता है those organisms those are spend their life and, uh, for their food and habitat, अपने फूड और, uh, हैबिटेट रहने की जगह के लिए किसी दूसरे ऑर्गेनिजम्स के ऊपर अपनी लाइफ को स्पेंड करते हैं, उसको पैरासाइट बोलते हैं। तो ये ऑप्शन फिट नहीं बैठ रहा है यहाँ पे। Next is social insect, yes this is the right answer. क्यों? क्योंकि हनीबीज, आंट एंड टर्माइट में, इन सभी में सोशल जो एक हम कह सकते हैं, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वो सब पाया जाता है। मीन्स इनमें कॉलोनी बना के ये रहते हैं और जिसमें मेल हो गया, फीमेल हो गया, वर्कर हो गया, ये सब अच्छे से डिवाइडेशन होता है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। बेनिफिशियल इंसेक्ट सभी नहीं है क्योंकि टर्माइट्स जो होता है, टर्माइट्स दीमक को बोलते हैं हम लोग। ओके, तो ये लकड़ी को खा जाता है तो ये बेनिफिशियल नहीं होता है। ओके, पॉइजनस इंसेक्ट हो गया तो सभी पॉइजनस नहीं है। ओके, तो इस तरह से इसका ये राइट आंसर हो जाता है social insect. Next is which of the following is an insect, इनमें से कौन सा एक इंसेक्ट है? ओके, तो प्रॉन, स्कॉर्पियन, स्पाइडर। देखो स्पाइडर और स्कॉर्पियन ये बिलोंग करते हैं एरेक्निडा क्लास से, और इन्होंने कौन सा क्लास पूछा हुआ है, इंसेक्ट क्लास पूछा हुआ है। तो इंसेक्ट क्लास से यहाँ पे, और प्रॉन जो है ये भी बिलोंग करता है क्रस्टेसिया से। प्रॉन अभी बताया था मैंने क्रस्टेशिया से बिलोंग करता है। दो तरह के प्रॉन होते हैं, फ्रेश वाटर प्रॉन और मरीन वाटर प्रॉन। तो ओके, तो फ्रेश वाटर प्रॉन को बोलते हैं पेलियोमोन बोलते हैं और मरीन प्रॉन को बोलते हैं पेनिएसिस बोलते हैं। ओके, तो ये इसका हो जाएगा। लेकिन हमें यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, इंसेक्ट पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर जो है वो आंट हो जाएगा। ओके, मीन्स चींटी जो है वो रियल में इंसेक्ट होती है। स्पाइडर और स्कॉर्पियन जो होते हैं ये एरेक्निडा से बिलोंग करते हैं। स्पाइडर का अगर हम साइंटिफिक नाम की बात करते हैं तो स्पाइडर का साइंटिफिक नेम जो होता है वो लाइकोसा हो जाता है और स्कॉर्पियन का साइंटिफिक नेम जो होता है वो पैलामिनस होता है। ओके, स्पाइडर का साइंटिफिक नेम क्या होता है? लाइकोसा, लाइकोसा, एंड स्कॉर्पियन का हो जाता है पैलामिनस हो जाता है। Okay, now next question is that ticks and mites belongs to. देखिए चार ही एग्जाम्पल हैं जो क्लास एरेक्निडा से बिलोंग करते हैं। क्लास एरेक्निडा हमने कहा था कि, हमने कहा था आपसे कि, अ, जो आर्थ्रोपोडा है उसके सब फाइलम, चार सब फाइलम हैं। एक सब फाइलम बताया था ओ टी सी एम, बताया था कि नहीं? तो ओ से हो जाएगा ऑनकोफोरा, टी से ट्राइलोबाइटोमॉर्फा, सी से कैलिसरेटा और एम से मैंडिबुलेटा, है ना। कैलिसरेटा को दो पार्ट में बांटा था, एक को बांटा था एम ए, ओके, तो ए फॉर हो जाएगा एरेक्निडा। ओके, तो right answer of this question is Arachnida, means ticks and mites belong करते हैं एरेक्निडा से। Crustacea, Arachnida, Insecta and Myriapoda. तो कुल मिलाकर के आपको क्लियर हो गया होगा कि एरेक्निडा, एरेक्निडा से चार, अ, ऑर्गेनिजम्स बिलोंग करते हैं, वैसे और भी होंगे लेकिन फोर जो हैं, चार जो हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें स्कॉर्पियन आ जाता है, स्पाइडर आ जाता है, टिक्स आ जाता है और माइट्स आ जाता है। तो चलो आगे बढ़ते हैं और आगे देख लेते हैं diplosegment. Diplosegment are found in, diplosegment किस में पाए जाते हैं? तो डिप्लोसेगमेंट जो होते हैं वो मिलीपीड में पाए जाते हैं। डिप्लोसेगमेंट किस में पाए जाते हैं? मिलीपीड में पाए जाते हैं। और मिलीपीड का अभी हमने आपको साइंटिफिक नेम बताया था, क्या होता है भैया? जूलस होता है, जूलस। मिलीपीड का साइंटिफिक नेम क्या बताया था? जूलस बताया था। और ये बिलोंग करता है मायरीपोडा से या फिर काइलोपोडा से। ओके, ये हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं सेंटीपीड। सेंटीपीड अभी हमने बताया था, इसका साइंटिफिक नेम स्कोलोपेंड्रा होता है। सेंटीपीड का साइंटिफिक नेम क्या होता है? स्कोलोपेंड्रा होता है। और ये बिलोंग करता है वो, ये भी इसी क्लास से, मीन्स मायरीपोडा और काइलोपोडा से बिलोंग करता है। ओके, तो चलिए स्पाइडर अभी हम बता चुके हैं, स्पाइडर को हम लोग क्या बोलते हैं? लाइकोसा बोलते हैं, और ये क्लास एरेक्निडा से बिलोंग करता है। Now next question is that green gland are excretory organ in. Green gland जो है वो एक्सक्रीटरी ऑर्गेन है, किसका एक्सक्रीटरी ऑर्गेन है? तो ये क्लास क्रस्टेसिया का, क्लास क्रस्टेसिया का एक्सक्रीटरी ऑर्गेन है green gland. Okay, so option B is the right answer of question number 10।
नाउ नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं तो अब देखो यहाँ से हमें कुछ चीज़ें याद कर लेनी है। इंसेक्ट हो गया, क्रस्टेशिया हो गया, सेंटीपीड हो गया, एरेक्निडा हो गया। इंसेक्ट, क्रस्टेशिया और एरेक्निडा ये तीनों क्लास हैं। सेंटीपीड जो है वो एक इंसेक्ट है। सेंटीपीड अभी हमने इसको बताया था कि सेंटीपीड को हम लोग स्कोलोपेंड्रा बोलते हैं, जो क्लास मायरीपोडा या फिर काइलोपोडा से बिलोंग करता है। और इंसेक्ट्स, इंसेक्टा सबसे बड़ा क्लास हो जाता है। क्रस्टेशिया मोस्टली ये मरीन होते हैं और एरेक्निडा में चार आ जाते हैं, जिसमें स्पाइडर, स्कॉर्पियन और टीक्स एंड माइट्स आ जाते हैं। तो कुल मिलाकर के आपको ये क्वेश्चन याद हो गए होंगे। नेक्स्ट बढ़ते हैं, insects excrete nitrogen as. Insect जो होते हैं वो नाइट्रोजन को किस फॉर्म में एक्सक्रीट करते हैं? फ्रेंड्स, हमको पता है कि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है तो वो अपनी बॉडी को सर्वाइव रखने के लिए, ज़िंदा रखने के लिए उसे फूड की हैबिट होती है और उसको डाइजेस्ट करना पड़ता है। बट किसी की भी मशीनरी जो होती है वो इतनी इफिशियंट नहीं होती कि हंड्रेड परसेंट फूड को डाइजेस्ट कर सके, तो वो कुछ ना कुछ नाइट्रोजन सबस्टांस को भी रिलीज करता है। और नाइट्रोजनस सबस्टांस थ्री टाइप्स के होते हैं, यूरिक एसिड, अमोनिया और यूरिया। ओके, तो उसी की बेसिस पे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि इंसेक्ट किस कैटेगरी में आते हैं। तो इंसेक्ट जो होता है वो यूरिक एसिड को रिलीज करते हैं। So A is the right answer, means insect excrete nitrogen as uric acid. Okay, urea mammals release करते हैं। ओके, ग्वानिन, ग्वानिन ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है। ग्वानिन स्पाइडर जो है वो ग्वानिन रिलीज करती है। ओके, और अमोनिया ये हाईली पॉइजनस नाइट्रोजनस वेस्ट होता है जो फिशेस जो होती हैं, ओके, वो इसको रिलीज करती हैं। तो चलिए नेक्स्ट में आ जाते हैं और नेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं, which type of respiratory organ are present in spiders and scorpion हो जाता है। Which type of respiratory organs are present in spider and scorpion. Okay, तो इसका राइट आंसर हो जाता है बुक लंग्स हो जाते हैं। स्पाइडर और स्कॉर्पियन, देखिए बहुत ज़्यादा इसका नाम आ रहा है, तो स्पाइडर और स्कॉर्पियन आप बिल्कुल माइंड में बिठा लीजिएगा, ये अरेक्निडा से बिलोंग करता है। ओके, अरेक्निडा क्लास से बिलोंग करते हैं और इसमें रेस्पिरेटरी ऑर्गन बुक लंग्स हो जाते हैं। आप अरेक्निडा का रेस्पिरेटरी ऑर्गन याद कर लीजिए, फिर अगर वो स्पाइडर का पूछे, स्कॉर्पियन का पूछे, टीक्स का पूछे, माइट्स का पूछे, तो सभी का रेस्पिरेटरी ऑर्गन बुक लंग्स ही हो जाते हैं। Okay, now next question is an insect without metamorphosis. ऐसा कौन सा इंसेक्ट होता है जिसमें मेटामॉर्फोसिस नहीं पाई जाती है?
देखिएगा एक्चुअल में अगर हम बात करें तो सिल्वर फिश अभी हमने बताया था, ये एक ऐसा इंसेक्ट है जिसमें मेटामॉर्फोसिस नहीं पाई जाती है। मीन्स इसमें डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, जैसा ही होती है वो उसी तरह से वो ग्रोथ करती है और उसी शेप में रहती है। तो क्रेफिश, क्रेफिश जो है ये क्रस्टेशिया से बिलोंग करता है, तो ये तो इंसेक्ट है ही नहीं। तो क्रेफिश का साइंटिफिक नेम आप याद कर लोगे क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। और क्रेफिश का साइंटिफिक नेम एस्टेकस होता है। क्या होता है? एस्टेकस होता है। नेक्स्ट देखिएगा बेड बग, बेड बग ये जरूर इंसेक्ट है, ओके, लेकिन इसका साइंटिफिक नेम सिमैक्स होता है, ओके, और इसमें मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। नेक्स्ट is Pediculus. तो पेडिकुलस जो होता है ये लाइस को बोलते हैं ना, जिसको हम लोग जुएं बोलते हैं, उसका साइंटिफिक नेम होता है पेडिकुलस, ओके। तो I think आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। थर्टीन का राइट आंसर जो है सिल्वर फिश हो जाएगा, और सिल्वर फिश को हम लोग लेपिस्मा बोलते हैं, इसमें मेटामॉर्फोसिस नहीं पाई जाती है। Next question is chelicerae are found in chelicerae. देखो नाम से ही है कैलिसरेई, आपको याद होगा हमने आपको बताया था कि आर्थ्रोपोडा को चार सबफाइलम में बांटा जाता है फ्रेंड्स, जिसकी हमने आपको ट्रिक भी बताई है। क्या ट्रिक बताई थी हमने आपको बताई थी? ओटी, ओटी मतलब operation theatre, okay, OT and C M, C M, OT C M, C M तो आपको पता ही है, ओटी सी एम, बस आपको कुल मिलाकर के सबफाइलम याद करने हैं आर्थ्रोपोडा के। तो ओटी से हो जाएगा ओ से, ओ से अगर हम बात करें तो यहाँ पे ऑइनकोफोरा हो जाता है, टी से ट्राइलोबाइटोमॉर्फा हो जाता है, और सी से हमने बताया था कैलिसरेटा। तो ये देखिए कैलिसरेटा है ना, तो कैलिसरेटा की अगर हम बात करें तो कैलिसरेटा को दो क्लास में बांटा गया, कैलिसरेटा सब फाइलम को दो क्लास में बांटा गया था, एम ए, याद आया कि नहीं, अभी हमने बताया था थोड़ी देर पहले, एम ए, एम से हो जाएगा मीरोस्टोमेटा और ए से हो जाएगा एरेक्निडा। अब हम देखते हैं कि आखिरकार कैलिसरेटा, कैलिसरेटा को कैलिसेरी एक स्ट्रक्चर होता है, वो किस में पाया जाएगा, तो कुल मिलाकर के इसके जो क्लास होंगे उन्हीं में। तो देख लेते हैं मीरोस्टोमेटा और एरेक्निडा में से कोई है क्या इसमें, तो बिल्कुल देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा Crustacea, option B is Arachnida, बस मिल गया हमें अपना आंसर। तो ये इसका राइट आंसर हो जाता है, means chelicerae are found in class Arachnida, Arachnida में कैलिसरेई पाई जाती है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, so how many pairs of walking legs a spider has. Spider में वॉकिंग लेग्स कितनी होती हैं, तो इसमें four pair of walking legs होती हैं। और स्पाइडर अब तक तो फ्रेंड्स आपको याद ही हो चुका होगा, स्पाइडर को हमने क्लास एरेक्निडा में रखा हुआ है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इस वीडियो के थर्टी क्वेश्चन में से फिफ्टीन क्वेश्चन को हम कवर कर चुके हैं और अब हम आ जाते हैं अपने सिक्सटीन क्वेश्चन पे। फ्रेंड्स, मैं आपके लिए न्यू न्यू वीडियो लाता रहता हूं और ये वीडियो हमारी जूलॉजी ऑब्जेक्टिव बायोलॉजी से, जूलॉजी ऑब्जेक्टिव से बिलोंग करते हैं और इसी तरह से हम बॉटनी ऑब्जेक्टिव से भी क्वेश्चंस लाते रहते हैं। तो देखिएगा दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दो। फर्दर मैं वीडियो लाता रहूँगा जो आपकी बीच-बीच में रिवीजन के तौर पे आप इनको ले सकते हैं और अपनी प्रैक्टिस को कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए देखते हैं हम इसको नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो biramous appendages are present in, biram, biramous appendages किस में प्रेजेंट होते हैं? ओके, तो बिरामस अपेंडेजेस जो होते हैं ये प्रेजेंट होते हैं बी मीस क्रस्टेशिया में। बिरामस अपेंडेजेस जो होते हैं ये प्रेजेंट होते हैं क्रस्टेशिया। क्रस्टेशिया आपको पता है ये एक आ, क्लास है। ओके, क्रस्टेशिया जो है वो एक क्लास है, तो इसमें ये प्रेजेंट होते हैं। नाउ अब देखिएगा इंसेक्टा लार्जेस्ट क्लास हो गया, ओइनकोफोरा, ओइनकोफोरा ये इसका एक सब फाइलम हो जाता है, और सिफेलोपोडा, तो सिफेलोपोडा तो इसका कहीं पे आ ही नहीं रहा है, सिफेलोपोडा तो मोलस्का का क्लास है। ओके, तो चलो हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पे। और next question, predation is common in means predation. देखिए प्रीडेशन का मतलब होता है प्रीडेटर से, प्रीडेटर मीन्स होता है शिकार, शिकार करने वाला प्रीडेटर हो गया, और प्रे जिसका शिकार हो रहा होता है। तो यहाँ पे प्रीडेशन की हैबिट किसमें होती है, मीन्स शिकार करने की हैबिट किसमें होती है, तो स्पाइडर इसका एक राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये अपने जो नेट होता है उसमें इंसेक्ट को दूसरे जो भी आंट होते हैं, चींटी होती हैं या दूसरे भी जो भी इंसेक्ट होते हैं उनमें फंसाने की कोशिश करती है और उनको किल करती है, मीन्स ये प्रीडेशन करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, सो फाइलम, फैलियम, फाइलियम हो जाए तो phylum is called as the leaf insect. देखिए इसका आपको नेम याद कर लेना है कि फाइलियम को हम लोग क्या बोलते हैं, तो फाइलियम को लीफ इंसेक्ट बोलते हैं। ओके, लीफ इंसेक्ट बोलते हैं, और ये क्लास इंसेक्टा से, उसके नाम में ही जुड़ा हुआ है इंसेक्ट, तो ये क्लास इंसेक्टा से बिलोंग करता है। ओके, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अब देखिएगा, phylum is called as the leaf insect because it feeds on leaves, rest on leaves, resembles leaves, feeds on plant juice. Actually इसको लीफ इंसेक्ट इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये लीफ से रिजेंबल करता है, मीन्स इसकी शेप जो होती है, इसका जो आकार होता है फाइलियम का या लीफ इंसेक्ट का, वो पत्ती जैसा होता है, रिजेंबल्स करता है लीफ से। ओके, तो ये इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। एन एक्सटिंक्ट आर्थ्रोपोड is, इनमें से कौन सा आर्थ्रोपोड जो है वो एक्सटिंक्ट हो गया है। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे क्लियर अभी किया था कि आर्थ्रोपोडा को चार सबफाइलम में बांटा गया है।
पहला सब फाइलम कौन सा है? ओइनकोफोरा है। दूसरा कौन सा है? OTCM। आप ट्रिक लिख लो, उससे आपको भूलोगे नहीं आप, है ना। तो देखिएगा OTCM, तो ओइनकोफोरा, ट्राइलोबाइटोमॉर्फा और कैलिसरेटा और मैंडिबुलेटा। तो यहाँ पे ये जो ट्राइलोबाइटोमॉर्फा है, ट्राइलोबाइटोमॉर्फा ये एक्सटिंक्ट कैटेगरी में हो चुका है। ओके, तो इससे बिलोंग करने वाला जो ऑर्गेनिजम्स हो जाएगा वो ट्रिलोबाइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ट्रिलोबाइट हो जाएगा। ओके, I hope आपको समझ में आ गया होगा। इसका राइट आंसर ट्रिलोबाइट हो जाएगा, क्योंकि ये ट्रिलोबाइटोमॉर्फा से बिलोंग करता है और ट्रिलोबाइटोमॉर्फा सब फाइलम से जो भी ऑर्गेनिजम्स बिलोंग करते हैं वो एक्सटिंक्ट कैटेगरी में आ चुके हैं। अब देखिएगा पेरीपेटस जो होता है ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पेरीपेटस एक कनेक्टिंग लिंक है, पेरीपेटस एक कनेक्टिंग लिंक है एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा के बीच की। ओके, तो इसको भी आप याद रखिएगा। लिमुलस, लिमुलस को किंग क्रैब बोलते हैं। लिमुलस को क्या बोलते हैं? तो लिमुलस जो है वो इसको किंग क्रैब बोलते हैं। ये क्लास मीरोस्टोमेटा से बिलोंग करता है। कैलिसरेटा को, कैलिसरेटा को दो क्लास में बांटा गया था ना, कौन सा? एक एम और एक ए। एम से मतलब मीरोस्टोमेटा, ओके, और ए से मतलब क्या हो जाएगा? ए से मतलब एरेक्निडा हो जाता है। तो ये मीरोस्टोमेटा, तो यहाँ पे यही है। ओके, तो ये हो जाता है लिमुलस। लिमुलस जो है वो मीरोस्टोमेटा से बिलोंग करता है। डोडो, डोडो एक बर्ड्स है जो फ्लाइटलेस बर्ड थी और ये खत्म हो चुकी है, एक्सटिंक्ट हो चुकी है। तो कुल मिलाकर यहाँ पे एक्सटिंक्ट आर्थ्रोपोड पूछा गया है, तो ये ट्रिलोबाइटोमॉर्फा हो जाएगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, chitinous plate making the exoskeleton in arthropod are called. Okay, तो इसका जो राइट आंसर है वो डी हो जाएगा, स्क्लेराइट हो जाएगा। स्क्लेराइट, स्क्लेराइट जो होती हैं आपको पता है ये एक्सोस्केलेटन होता है। ये खास बात है, आर्थ्रोपोडा इतना ज़्यादा एग्जिस्ट क्यों कर गई, इतना ज़्यादा डेवलप्ड क्यों हो गई, सबसे ज़्यादा क्यों पाए जाते हैं? तो इसलिए क्योंकि इनकी बॉडी पे एक्सोस्केलेटन पाया जाता है जो कि काइटिन का बना होता है। तो क्वेश्चन उठता है ये काइटिन क्या होता है? तो काइटिन एक पॉलीसेकेराइड है जो एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन से बनी हुई है। ओके, तो आई थिंक यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following is not an insect, इनमें से एक इंसेक्ट नहीं है, तो कौन सा इंसेक्ट नहीं है? तो देखिएगा आंट एक इंसेक्ट है, टीक्स जो है वो एरेक्निडा से बिलोंग करता है भाई, हम आपको बता चुके हैं। टीक्स और माइट स्कॉर और स्कॉर्पियन और स्पाइडर ये सभी किससे बिलोंग करते हैं? तो ये बिलोंग करते हैं एरेक्निडा से। तो यहाँ पे इंसेक्ट इन्होंने पूछा है कि जो इंसेक्ट नहीं है, तो इंसेक्ट टीक्स नहीं है, क्योंकि लोकस्टा जो है ये बिलोंग करता है इंसेक्ट से, लाइस हमने जिसको जुएं जिसको बोलते हैं, ओके, तो ये हो गया पेडिकुलस, इसका साइंटिफिक नेम होता है। और आंट जो है ये भी बिलोंग करती है इंसेक्ट से, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टीक्स, मीन्स जो इंसेक्ट नहीं है, तो टीक्स एक एरेक्निडा से बिलोंग करता है, इसलिए इंसेक्ट नहीं होगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो universal characteristics of insect is, insect के यूनिवर्सल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? ओके, तो देखिएगा three pair of legs, this is the universal characteristics of insect, three pair of legs इसका राइट आंसर हो जाएगा। Now next question is which of the following phyla has largest number of species, कौन सा phyla largest number of species को रखता है? तो देखिए दोस्तों Annelida, Annelida, Arthropoda, Coelenterata, Echinodermata. हमें पता है लार्जेस्ट फाइलम कौन सा है, आर्थ्रोपोडा है, और सेकंड लार्जेस्ट फाइलम कौन सा है, मोलस्का है। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो आर्थ्रोपोडा हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Complete metamorphosis occurs in, complete metamorphosis किसमें पाई जाती है? देखो दोस्तों अभी थोड़ी देर पहले ही क्वेश्चन पूछा गया था सिल्वर फिश वाला, मीन्स जिसमें मेटामॉर्फोसिस नहीं पाई जाती है, तो सिल्वर फिश जिसको लेप्सिमा बोलते हैं इसमें तो मेटामॉर्फोसिस पाई ही नहीं जाती है। अब ग्रास हॉपर और बेड बग इनमें मेटामॉर्फोसिस तो पाई जाती है बट कंप्लीट नहीं पाई जाती है। तो बचा क्या option? Option is moth, means bee. Bee जो है इसमें कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस मीन्स बटरफ्लाई जो भी होती हैं उनमें कंप्लीट, बटरफ्लाई और हाउस फ्लाई में कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। Now next question is which of the following set of animals shows a close taxonomic relationship, कौन सा एक क्लोज टैक्सोनॉमिक रिलेशनशिप को शो कर रहा है सेट? तो ए को देखते हैं जेलीफिश, कटलफिश एंड कैटफिश। देखो दोस्तों जो जेलीफिश और एलिया जिसको बोलते हैं, कटलफिश सीपिया बोलते हैं, ओके, जेलीफिश बिलोंग करता है सीलेंट्रेटा से और कटलफिश बिलोंग करता है मोलस्का से, और कैटफिश ना, ओके, इसको क्लेरियाज बोलते हैं, कैटफिश, अफ्रीकन कैटफिश या कैटफिश बोलते हैं, मगुर बोलते हैं इसको। तो ये सभी अलग-अलग हो गए हैं, तो ये तो सिस्टम गड़बड़ हो गया यहाँ पे। तो हम नेक्स्ट ऑप्शन पे आते हैं, हनी बीज, हनी बीज एपिस इंडिका बोलते हैं, एपिस डोर्सेटा बोलते हैं, एपिस मेलीफेरा बोलते हैं, ओके, तो ये जो है वो हो जाएगा, ठीक है। चलो क्रेफिश की अगर हम बात करें तो ये भी यहाँ से अलग हो गया, क्योंकि क्रेफिश अभी हमने तुम्हें बताया था ये एस्टिकस से बिलोंग करता है और ये क्रस्टेसिया में आ जाता है, क्लास क्रस्टेशिया में, ओके। स्पाइडर एरेक्निडा में आ जाता है, ओके, स्पाइडर किस में आ जाता है, एरेक्निडा में आ जाता है। और स्पाइडर का साइंटिफिक नेम भी हमने आपको बताया था, क्या था, लाइकोसा था, लाइकोसा। तो ये भी अलग-अलग हो गए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एलिगेटर, नॉटिलस एंड टर्टिल आ जाता है, एलिगेटर, नॉटिलस एंड टर्टिल हो जाता है अ, एक मिनट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हनीबीज, क्रेफिश एंड स्पाइडर, और इन्होंने पूछा कौन सा टैक्सोनॉमिक रिलेशनशिप। तो देखिएगा ये इनके क्लास जरूर अलग अलग हैं, हनीबीज, क्रेफिश और स्पाइडर इनके क्लास जरूर अलग हैं, लेकिन ये आर्थ्रोपोडा से बिलोंग कर रहे हैं। हमें यहाँ पे फाइलम को भी ध्यान में रखना है, ओनली क्लास को ही नहीं ध्यान रखना है, फाइलम को भी ध्यान रखना है। तो हनीबीज, क्रेफिश और स्पाइडर ये तीनों ही आर्थ्रोपोडा फाइलम से बिलोंग कर रहे हैं। ओके, बाकी ए ऑप्शन में देखिए जेलीफिश सीलेंट्रेटा से था, कटलफिश मोलस्का से था और कैटफिश पिसीज में आ गया था। और सी वाले में देखिएगा एलिगेटर ये जो है वो रेप्टिलिया में आ जाएगा, नॉटिलस जो है ये, आ, मोलस्का में आ जाता है, टर्टल जो है ये रेप्टिलिया में आ जाता है। तो कहीं ना कहीं ये फिर थोड़ा सा, आ, हम कह सकते हैं यहाँ पे डिफरेंट हो जाएंगे। नेक्स्ट ऑप्शन पे आते हैं, डी पे देखते हैं, कंगारू मैक्रोपस जिसको बोलते हैं भाई, है ना, ऑक्टोपस डेविल फिश बोलते हैं, ये मोलस्का से बिलोंग करता है, सैलामेंडर एम्फीबिया से। ओके, तो कुल मिलाकर के ये डिफरेंट हो जाएंगे। तो, अ, option B is the right answer of question number 25। Okay, honeybees, crayfish, spider all are belongs from phylum Arthropoda. Okay, now question number 26, exoskeleton of cockroach and other insect is formed of. ये किससे, एक्सोस्केलेटन जो कॉकरोच का बना होता है वो किससे बना होता है? ओके, तो ये काइटिनस क्यूटिकल का बना होता है। Exoskeleton of cockroach and other insect is formed of chitinous cuticle, तो ये इससे बना होता है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ ध्यान दीजिएगा, ये सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं जो किसी न किसी competitive exam में लगातार आते रहते हैं, biology related competitive exam में आते रहते हैं। अगर आपको biology रिलेटेड competitive exam देने पड़ते हैं, देते रहते हो आप, तो हमारे इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करो। जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको सब्सक्राइब करोगे, लाइक करोगे, मैं उतने ज़्यादा वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। So please subscribe and share. Okay, now next question is 27, the first pair of legs are modified into poison claw in. First pair जो होता है, first pair of legs are modified into poison claw. तो देखिएगा हमने आपको ये पढ़ाया हुआ था कि एक्चुअल में जो स्कोलोपेंड्रा, स्कोलोपेंड्रा और जूलस जो है ये दोनों बिलोंग करते हैं मायरीपोडा से। ओके, तो स्कोलोपेंड्रा इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्कोलोपेंड्रा किसको बोलते थे? सेंटीपीड को हम लोग बोलते थे। Now next question is question number 28, a distinct thorax does not occurs in. एक डिस्टिंक्ट थोरैक्स जो होता है वो नहीं पाया जाता है, किसमें नहीं पाया जाता है? सेंटीपीड में नहीं पाया जाता है। ओके, सेंटीपीड मायरीपोडा से बिलोंग करती है, जिसको हम लोग स्कोलोपेंड्रा भी बोलते हैं।
कॉकरोच का साइंटिफिक नेम क्या होता है? पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना होता है। ओके, नेक्स्ट देखिएगा, और पेरी, पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना हो गया और ओरिएंटेलिस ब्लेटा भी हो जाएगा। ओके, सिल्क मॉथ की अगर हम बात करते हैं, बॉम्बाइक्स मोरी हो जाएगा इसका। मैन ह्यूमन बीइंग का साइंटिफिक नेम होमो सेपियंस होता है, पता ही होगा सभी लोगों को। Now second last question of this video is glow worm is. Glow worm क्या होता है? तो ग्लो वॉर्म जो होता है वो एक इंसेक्ट होता है। क्या होता है? इंसेक्ट। ग्लो वॉर्म एक इंसेक्ट होता है। ओके, चलो ग्लो वॉर्म जिसको हम लोग जुगनू बोलते हैं, आपको याद होगा, जिसको हम लोग जुगनू बोलते हैं उसी को ग्लो वॉर्म बोलते हैं। Okay, last question of this video, okay, last question of this video is question number 30 है। Peripatus is a connecting link between. Peripatus देखो हम पीछे भी इसको डिस्क्राइब कर चुके हैं, तो देखिएगा ये हो जाएगा Annelida and Arthropoda. Okay, so option A is the right answer. Annelida and Arthropoda is का कनेक्टिंग लिंक जो है वो पेरीपेटस को बोला जाता है। तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आप फर्दर भी हमारे वीडियो से जुड़े रहना चाहते हैं और जल्दी जल्दी इसको पाना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और फीडबैक ज़रूर दिया करो। कमेंट में आप कुछ ना कुछ ज़रूर लिखिएगा जिससे मेरा मोटिवेशन हो सके और मैं आपके लिए जल्दी से जल्दी ये वीडियो ला सकें। देखिए दोस्तों, यूपी टीजीटी पीजीटी वैकेंसीज आने वाली हैं। एक बार इसका जो विज्ञापन आके निरस्त हो चुका है, दोबारा फिर आने वाली हैं ये, और दिसंबर में ये ज़रूर आ जाएंगी। तो तब तक आप अपनी तैयारी को लगातार शार्प करते रहिएगा और Biology Guru ji चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और आपकी जो भी डिज़ायर हैं, आप जो भी चाहते हैं कि इस टॉपिक पे जो है वीडियो बनाया जाए तो आप उसको भेजिएगा, मैं ज़रूर उस पर बनाने की कोशिश करूँगा। ओके, नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में।